हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग देखेंगे कि ग्रीन वासिंग क्या होता है अभी हाल ही में कॉप 27 में एंटेनियो गुट्रेस जी ने ग्रीन वासिंग टर्म को एड्रेस किया है और इसे काफी चिंताजनक बताया है इसके बारे में जो डिटेल्स हैं वो दहिंदू न्यूजपेपर के एक्स्प्लेंट सेक्षन से लिया गया है इसका लिंक भी वीडियो के लास्ट में दे दिया जाएगा तो फर्स्ट अफॉल डिफिनिशन तो थ्री इडियोट के चांचड के लेंगवेज में बोला जाएं तो यह सिंप्ली इन्वर्मेंट फ्रेंडली के नाम पे लोगों को ठगने वाली बात है जिसके ग्रीन वासिंग कहा जाता है इसके अलावा बुकिस डिफिनिशन भी स्क्रीन पे आ रहा है जिसमें अंडरलाइन कर दिया गए इसके बाद सवाल आता है कि क्यों करते हैं यह वैन और रिजिन प्रोफिट मैक्सिमाइजेशन वहीवर आप इसको अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं जैसे कि आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा कि कंपनी या तो अपने आपको इंवर्नमेंट फ्रेंडली दिखाने की कुछिज करती इसलिए ऐसा करती या फिर प्रोफिट मैक्सिमाइजेशन वहलांके इनवर्नमेंट फ्रेंडली भी आपने आपको क्यों दिखाना चाहेगी उसके पिछे रीजन यही है कि पहले रेप्यूटेशन बना और उसके बाद प्रोफित बनाओ देरी जॉड़ी उन वेन और रीजन प्रोफित मैक्सिमाईजेशन प्रोफित मैक्सिमाईजेशन करें तो करें कैसे इसका कुछ टेकनिक अन्स लोगों ने यूज किया है just like by cutting down product bundle आपको याद होगा इंडिया में जब पहले जो भी cell phones आते थे उनके साथ एक earphone भी आया करता था charger भी आया करता था तो earphone तो काफी पहले चला गया अभी rarely किसी phone में आपको earphone साथ में मिलेगा या फिर earbud साथ में मिलेगा आपको अब अलग से खरीदना पड़ता है एंड दिन अब charger काइब कर दिया है एपल वालों ने और उसे देख करके मैंने रिसिंटली सुना कि Samsung के भी किसी phone में charger हटा दिया गया है इसके पीछे उनका claim यह है कि charger frequently खराब नहीं होते हैं जबकि mobile frequently खराब होता है इसलिए charger को साथ में देने का जरूरत नहीं है बड़ प्रॉब्लम में इसकी एपल अभी तक अलग ही charging port यूज कर रहा था तो इसमिन्स कि अगर आप किसी और company से एपल पर shift कर रहे है जो कि lightning port के नाम से जाना जाता था और जबकि other companies में आपको USB Micro या फिर USB Type-C मिलता था तो आपको एपल का charger भी अलग से लेना पड़ाएगा मतले महाँ के phone के बाद महाँ का charger भी similarly आप आज के date में कोई फोन खरीदेंगे तो आपको earphone या earbud अलग से खरीदना होगा कि देन सेकंड थी इस बाइस सेविंग अन लोजिस्टिक को लोग लोजिस्टिक एक्सपेंस पर बचाना चाहते हैं जाए लाइक पैकेजिंग का भजन कम कर देंगे वह कुछ पैकेज सेफटी को थोड़ा सा मिनिमाइज करके उसका बर्डेन चला जाएगा फिर लोजिस्टिक कंपनी पर इसके बाद कुछ कंट्रीज में कुछ गवर्मेंट्स है जोकी रिलैक्सेशन दे रहे हैं कुछ सेस्माफ कर देते हैं अगर आपका प्रोड़क्ट इको फ्रें बना रही है तो उनको काफी सारे रिलैक्सेशन गवर्मेंट देती हैं तो जूट मूट का अपने प्रोड़क्ट को इको फ्रेंडली बता करके भी कंपनी इस तरह के रिलैक्सेशन दे रही हैं इसके बाद सवाल आता है कि ये करते कैसे हैं तो सिंपल है इको फ्रेंडली के बहुत सारे synonym बन चुके हैं और वो लोग इन synonyms को किसी भी तरीके से तोर मड़ोर करके यूज करते हैं कुछ टर्म्स आ रहे हैं आपके स्क्रीन पर net zero net zero aligned eco friendly green ecological इस तरह के किसी सब्द को यूज कर रहे हैं जिसके बारे में कोई satisfactory evidence भी नहीं होता उनके पास और किसी स्टेज में किसी एक स्टेज में इस तरह का प्रोसेस यूज कर लेते हैं जहां पर कि उन्होंने थोड़ा से को friendly काम किया हो और फिर बोल देंगे कि नहीं हमारा तो पूरा प्रोसेस ही इको friendly हो गया हमारा प्रोड़क्ट इको friendly है तो इस तरह के mitigation इस तरह के चीजों को mitigate करना होगा अब आती है बात कि क्या government ने कभी ऐसे false claims पर कुछ सिकंजा कसा है तो हां कसा है अप्रिल 2022 में यूएस फेडरल ट्रेड कमिशन ने कोल एंड वालमाट को पेनलाइज किया था 5.5 मिलियन डॉलर का पेनाल्टी लगा था इसमें वह लोग पेनाल्टी इसलिए लगा था विकाज वो कंपनी बंबू के नाम पर रेओन यूज कर रहा था और वो इंटेरियर डेकोरेशन के प्रड़क्ट यूज कर रहे थे बोल रहा थे मेड वाफ बंबू बट इट वाज मेड अफ रेओन और रेओन बनता है से जिसके मेनुफेक्शन के लिए sodium hydroxide यूज किया ज जिम्यवारी दी गई है कि आप एक ESG कमिटी गठित करें और ESG मिन्स इन्वर्नमेंटल सोचल और गवर्नेंस जो कि कंपनी के ESG स्किम्स को इनालिसिस करेगी कि जो कंपनी से भी के अंदर रेजिस्टर्ड हैं वो कंपनी ESG नॉर्म्स को फॉलो कर रही है कि नहीं क्या वो ESG क्लेम तो नहीं कर रहे हैं और इसमें जो अभी में क्लाइंट्स होंगे जिन पर नजर रखा जागा वो मूचल फंड और ऑनर्स होंगे कि जो कि मिस्सेलिंग ना कर रहे हूं वो लोगों को अपने स्टॉक लिस्ट में रखें कि इसके बाद कुछ रिकमेंडेशन सायथ है कि ऐसे चैलेंजिस को किस तरह से टैकल किया जा जिसमें फ़र्ष्ट चैले रिकमेंडेशन तो यह है और काफी कारगर भी है कि इस तरह का क्लेम कोई नॉन अस्टेट अक्टर अपने मन से ना कर पाए और खास करके तब बिल्कुल भी नहीं जब वो कोई फोसिल फ्यूइल के लिए खरीदारी कर रहे हूं या फिर फोसिल फ्यूइल बना रहे हूं जैसला कोई कंपनी अगर कोईला भी निकाल रही है और फिर बोले कि हम तो निटजिरो एमिशन कर रहे हैं तो बहुत कोईला क्यों निकाल रहे थे कहीं और से इस तरह के सवाल को पैदा करना चाहिए और किसी न्हुन एस्टेट अक्टर को अलाउन नहीं करना चाहिए कोई भी company जो कि इनको reduce करने के लिए काम कर रहा हो मतलब कि emission को reduce कर रहा हो जो कि ना सिर्फ किसी एक chain में हो बलकि वो entire chain में होना चाहिए जैसा मैंने बोला कि हो सकता कोई company पाच processes use करते हो इन raw product को final product बनाने के लिए और पाच processes में से mostly initial या final में वो zero emission अगर achieve कर लेते हैं तो इस तरह का claim कर लेंगे कि भाई हमने तो raw material को zero emission से process कर दिया और अब यह final product ले लिजे लेकिन वो zero emission से first stage पे गया होगा बाकी के three four stages में emission हुए होंगे तो इस चीज को चेक करना चाहिए कि कि किसी भी stage में कोई emission ना हो emission in the sense emission of harmful particles then second point कि उनके production में या फिर company के expansion में कोई भी destructive activity ना हो जैसे कि कुछ harmful chemicals का निकलना किसी fossil fuel को acquire करना या फिर deforestation करना इस तरह की कोई activity involved नहीं होनी चाहिए company के किसी भी stage में whether it is production और whether it is expansion of the company then एक recommendation और भी है कि voluntary disclosure को थोड़ा सा रोकना चाहिए और इसे regulatory authorities के अंडर डालना चाहिए regulatory authority decide करे हलांकि इस मामले में मैं थोड़ा सा skeptical दहिंदू में एक और suggestion दिया गया है आप चाहें तो हाँ पढ़ सकते हैं उसमें लिखा गया है कि एक regulatory agency बना देना चाहिए जो कि इस चीज को judge करेगा बट मुझे लगता कि ये फिर से लाल फिता साही वाली बात हो जागी रेटेटेपीजम वाली बात हो जाएगी कि company को एक जगह से clearance लेना होगा और फिर clearance देने वाली agency पैसे लेकर के clearance दे रही होगी और फिर जनता को कोई खास फाइदा नहीं होगा जस्ट एक office बन जाएगा घुस खोरो का सो देट लास्ट पॉइंट आपके स्क्रीन पे आ रहा आप चाहें तो इसे कॉपी कर सकते हैं या फिर टाइप कर सकते हैं मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये लिंक दे दूंगा देखने के लिए धन्यवाद अमीद है कि आप लोग अच्छा कर रहे होंगे तैयारी कर दो हैं